फरिदाबाद की दर्जनों मस्जिदों में इद उल जुहा के मौके पर हजारों मुसल्मान भाईयों ने नमाज अदा की और देश और दुन्या में अमन्चैन और सुकन की दुआ मांगी बकरी ईद की नाम से जानी जाने वाली इल उल जुहा पर मौली ने बताया की विश्वकर सेकड़ों देशों में यह इद का पुर्वा बड़ी धूम दाम से मना जा रहा है इस पुर्वा पर कुर्बाने दी जाती है इस कुर्बाने में जानवर के एक एक बाल पर एक एक नेकी मिलती है पर के जानवर की हक्तिक्या है तो सरकार दो जहां ने दिशार की एक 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 यूज्वा पर्मावाद कना गुढ़ाद। तो सरकार दोजहां ने दिशार फर्माया बिकुली शार रतिन हसना यानि खुर्वानी के जानबर के हर हर बाल के बदले एक एक नेकी मिलेगी और हदरत इबरहीम खरीरुल्ला अलेहिस सलाथ उत्सलीम खुदा के मुकद्स पेगंबर हदरत इबरहीम अलेहिस सलाथ उत्सलीम बड़े जरील उकद्र और अजीम बरकत रसूल है आपका लगब खलीरुल्ला है और हुजूर के बाद नबियों में आपका रुत्बा सबसे हवजल है आपने पर्चमे तो एकी सर्बलंदी के लिए नमरूद जैसे खुदाई का दावा करने वाले इंसान को इंसान से जिहाद फर्माया और आग के भड़कते हुए शोलों में बेख़तर खुद पड़े आप काबे के बानी और अबुल अंबिया है यानि आपके बाद होने वाले तमाम अंबिया अले इससलाम आप ही की उलाद में से हैं खुदा की शान के बहुत दिनों तक आपके घर में कोई फर्जंद नहीं पायान लगा और आप फर्जंद सौलिखीन सौलिखीन माने आता ने कि तमन्न में बार बार रब के करम के दरबार में जुआ मांगते रहते थे और इस तरहां अर्ज़ करते थे रब्भी हबली मिनस शालिहीन यानि ए मेरे परबर्दिगार मुझको नेक बेटा आता फर्मा चुनांचे बुड़ापे में आपकी दीबी हजरत खाजरा के बतन बतन माने आता पेट पेट से आपके फर्जंद हजरत इसमाईल पैदा हुए कि चुनांचे बड़ी-बड़ी दौाओं और इस्तिजाओं के बाद मिला होगा वह बाप की नजर में कितना अजीज बच्चा होगा घरम के नाम पर हाँ और अगर जिहाद जिहाद शेहाब कराम नभी क्या है जिहाद अगर इसके उपर कोई वहाई करता है वह गलत है उनका पतीदा वो बोजाने, उनका धरम वो बोजाने, हमारा धरत इसलाम, हिन्नत दीना इंद लाहि इसलाम, इसलाम से अच्छा कोई मज़ब नहीं